नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर पंजाब में aam aadmi party के लिए कैंपेन करने वाले नेताओं की लिस्ट जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि ये स्टार कैंपेनर की लिस्ट है जिसमें 40 लोगों को जगह दी गई है। लेकिन यहां पर हैरान करने वाली बात यह है कि यहां पर Arvind Kejriwal की पत्नी Sunita Kejriwal को तो जगह दी गई है, लेकिन राज्यसभा की सांसद Swati Maliwal का नाम यहां से गायब है। अब इसको लेकर के BJP एक बार फिर से aam aadmi party पर हमलावर नजर आ रही है और सीधे तौर पर यह आरोप लगा रही है कि एक बार फिर से aam aadmi party का महिला विरोधी चेहरा सामने आ चुका है। इतना ही नहीं, ये सवाल बकायदा उठ रहा है कि जब जो Sunita Kejriwal है वो महज Arvind Kejriwal की ही पत्नी है, लेकिन इसके अलावा उनके पास aam aadmi party का कोई ओहदा नहीं है। लेकिन अगर बात हम Swati Maliwal की करें तो वो इस समय aam aadmi party की ओर से राज्यसभा सांसद है। ऐसे में उनका नाम इस लिस्ट से क्यों हटाया गया है? लेकिन इससे पहले जो लिस्ट रिलीज की गई थी वहां पर Swati Maliwal का नाम जरूर था। आपको बता दें कि कल Delhi से ही एक बड़ी खबर सामने आई थी जहां पर यह कहा गया कि कैसे Swati Maliwal की पिटाई की गई है सीएम हाउस में, और ये जो पिटाई है वो Arvind Kejriwal के बेहद करीबी और उनके पीए विभव कुमार ने की है। बाकायदा Delhi पुलिस का ये कहना है कि Swati Maliwal के नंबर से कॉल आया था पीसीआर, जहां पर उन्होंने ये शिकायत की थी कि कैसे उन्हें सीएम हाउस में पीटा जा रहा है।
At around 9:34 a.m., we received a PCR call wherein the uh, lady caller said that uh, she has been assaulted inside the CM residence. Accordingly, local police along with the SHO responded to the call. After some time, MP Madam Swati Maliwal ji came to police station Civil Lines. No complaints was uh, given by her. In this matter, till now we have not received any complaint.
जिसके बाद से ही Delhi की राजनीति लगातार गरमाई हुई है और आज जिस तरीके से स्टार कैंपेनर की ये लिस्ट जारी की गई और यहां से Swati Maliwal का नाम गायब है, तो एक बार फिर से BJP इस पूरे मामले को लेकर के हमलावर हो चुकी है। बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर के केंद्रीय मंत्री और BJP नेता अनुराग ठाकुर ने aam aadmi party पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यह बहुत स्पष्ट है कि नारी शक्ति आप में सुरक्षित नहीं है। अगर पूर्व डीसीडब्ल्यू प्रमुख और राज्यसभा सांसद Swati Maliwal सीएम हाउस में सुरक्षित नहीं, तो अब सवाल उठता है कि क्या वो परिवार या पार्टी में सुरक्षित थी? पीए या किसी और से उन्हें पीटा गया, यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। इस घटना के बाद से यह साफ हो गया है कि आप में सब कुछ ठीक नहीं है। एक बार उनका बयान सुनिए कि कैसे अनुराग ठाकुर जो है वो aam aadmi party पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
ये बहुत स्पष्ट दिखता है कि नारी शक्ति aam aadmi party में सुरक्षित नहीं। तो प्रश्न ये उठता है, पिटाई, परिवार ने करवाई या पार्टी ने? साफ दिखता है कि aam aadmi party में सब कुछ ठीक नहीं है। ये कैसी सरकार है कि जेल से चल रही है? देखिए, बहुत स्पष्ट दिखता है कि नारी शक्ति aam aadmi party में सुरक्षित नहीं। अगर डीसीएम की, Delhi कमीशन फॉर वुमेन की अगर पूर्व अध्यक्ष अगर उसमें और राज्यसभा की सांसद वो सुरक्षित नहीं मुख्यमंत्री के घर में, तो प्रश्न ये उठता है, पिटाई परिवार ने करवाई या पार्टी ने, पीए ने की कि किसी और ने की? अब ये सवाल खड़ा होता है, कुछ लोग परिवार के भी अब राजनीति में आते आगे दिखते हैं, तो क्या है तनाव ये बढ़ता जाएगा जब वापस Arvind Kejriwal जी दो तारीख को जेल वापस जाएंगे। कल भगवंत मान जी ने बड़ा हंस हंस के कहा कि दो दिन को पुलिस ले जाएगी, दो दिन को सरेंडर करना पड़ेगा, जेल जाना पड़ेगा। तो ये साफ दिखता है कि aam aadmi party में सब कुछ ठीक नहीं है। पार्टी में, परिवार में बहुत चिंताएं हैं।
तो इसकी जांच होनी चाहिए महिला के हाथ उठाना।
निश्चित तौर पर एक महिला सांसद के ऊपर अगर इस तरह की बात हुई तो aam aadmi party के बाकी नेताओं को बोलना चाहिए। देश के जो बाकी बुद्धिजीवी जाग जाते थे, आज उनको भी जाग के बोलना चाहिए कि Delhi पुलिस इसकी जांच करे और परिवार, पार्टी या पीए या जिसका भी नाम आता है, उनमें से किसने पीटा, किसने पिटवाया, क्या कारण थे और ये फूट कहाँ तक लेकर जाएगी जब Arvind Kejriwal वापस दो तारीख को जेल जाएंगे।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो लोगों को कह रहे हैं अगर मुझे वोट नहीं डाला जाएगा मुझे फिर जेल में भेजा जाएगा, मेरी गारंटी पे ध्यान दें इस पे आप।
मैं लोगों से इतने कहना चाहता हूँ, आप वोट मत डालना। पिछली बार आप यानी कि aam aadmi party को वोट मत डालना, क्योंकि पिछली बार भी जब आपने वोट डाला तो आज मैं सोचता हूँ कितना दुर्भाग्य है उस जनता का जिसको बड़े-बड़े वायदे करके आज लूटने का काम Delhi में शराब घोटाले से किया, अन्य घोटालों में किया। आज स्वास्थ्य मंत्री जेल में, जेल मंत्री जेल में, उप मुख्यमंत्री जेल में, शिक्षा मंत्री जेल में, शराब मंत्री जेल में, मुख्यमंत्री जेल में। ये कैसी सरकार है कि जेल से चल रही है? तो वोट अगर आपने जेल जाने वालों को देना, भ्रष्टाचारियों को देना तो अलग बात है। आज देश विकास चाहता है, स्थिरता निरंतरता चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, विकसित भारत बनना चाहता है, इसलिए देश फिर एक बार कमल खिलाना चाहता है, Modi सरकार चाहता है।
इसी के साथ ही aam aadmi party की पूर्व नेता जो कि अब, आ, BJP की हिस्सा है, BJP नेता है शाजिया इल्मी, उन्होंने भी बाकायदा इस पूरे मामले को लेकर के अपना बयान जारी किया है। दरअसल उन्होंने, आ, Swati Maliwal के केस को लेकर के जो पिटाई वाला था उसको लेकर के तो उन्होंने बात की थी, लेकिन अब जो स्टार कैंपेनर की लिस्ट आई है और Swati Maliwal का नाम गायब है, इसको लेकर के भी शाजिया इल्मी ने बड़ा हमला बोला है और उनका कहना है कि aam aadmi party में कुछ भी ठीक नहीं नजर आ रहा है, क्योंकि पहले जहां पर यह शिकायत सामने आई तो अब Swati Maliwal का नाम ही इस लिस्ट से गायब हो चुका है। सुनिए शाजिया इल्मी क्या कह रही हैं।
देखिए, लोग आसानी से यकीन नहीं करेंगे लेकिन मैंने aam aadmi party के इन सारे किरदारों को बहुत नजदीक से देखा है, करीबी से देखा है। इनके साथ मैं उठी बैठी हूँ, सालों साल रोजाना सुबह शाम मैं रही हूँ। तो इनके जो अंदर के जो इक्वेशंस हैं और आपसी जो इनके संबंध हैं और वो लगातार बदलते रहते हैं। कुछ भी संभव है, इतनी गंदगी है वहां पे पार्टी के तौर पर। और जहां तक बात है विभव कुमार की, जो Arvind Kejriwal के अभी तो पीए हैं, लेकिन लगातार वो आंदोलन के वक्त से लगातार वो मनीष सिसोदिया और अरविंद के ही साथ ही रहे हैं। वो उनकी आदत ये पुरानी है, वो उनको किसी महिला को पुरुष का सम्मान करना तो आया नहीं, लेकिन जो कहते हैं ना सड़क छाप लोग, गुंडे, इस तरह की उनकी जबान है, इस तरह का उनका तरीका है, तौर तरीका है। और खुद उनकी बदतमीजी की मैं शिकार रही हूं और जलील करने में Arvind Kejriwal की यही स्ट्रैटेजी है। वो विभव कुमार से फोन करवाते हैं या बुलवाते हैं और जो वो आदेश देते हैं विभव वही करते हैं। विभव का मकसद ही यही है। तो एक तरह के वो हेंचमैन हैं, उनके लिए काम करते हैं, एक गुर्गे की तरह। दूसरी बात, एक महिला जो सांसद है, जो पुरानी साथी रही है, और तो और जो DCW Delhi commission for women की अध्यक्ष रही है, वो इस तरह के इल्जाम लगा रही है। सोचिए क्या हाल होगा और महिलाओं का जो इस कदर ऊंचे पद पर भी नहीं है, और किस तरह के लोग हैं और क्या उनकी मानसिकता है। और ये बात पहले बार हुई है ये भी नहीं है, पहले भी आपने देखा था किस तरह से जो अंशु प्रकाश थे पूर्व मुख्य सचिव, उनके साथ भी मारपीट हुई थी। मैं खुद आपको बता दूं कि कितनी बार इतनी बदतमीजी और बदतहजीबी मैंने बर्दाश्त की है। और जो लोग बदतमीजी करते थे उनके खिलाफ जब मैं शिकायत लेके जाती थी, यही दुर्गेश पाठक, विभव जैसे लोग, तो Arvind Kejriwal कुछ कहते थे अब मैं क्या करूं इस मामले में, मनीष से बात करो, मनीष के खुद ये लोग साथी थे। तो ये पहली बार नहीं हुआ है और अभी स्वाति के, के साथ ही हुआ है। काश स्वाति पहले बोलती जब हम लोगों के साथ ही हो रहा था, लेकिन इनकी असली असलियत और इनका असली जो चरित्र है और जो चेहरा है वो बेनकाब हो रहा है। परतें लगातार हट रही हैं और जो असली में ये हैं वो साफ सबको दिख रहा है। बहुत ही तकलीफदेह है ये। सोचिए कि सीएम के कहने पर, सीएम की मौजूदगी में बाकायदा उनका पीए विभव, जो सबका पुराना साथी भी रहा है, क्योंकि आंदोलन के वक्त से पहले से परिवर्तन और कबीर जो, जो एनजीओ थे वहां से वो काम करता आया है। तो अब पूरी की पूरी सत्ता इन लोग ने हथिया ली है। अपने ही लोग सब कुछ देखते हैं, दफ्तर के कामकाज देखते हैं। और स्वाति से जरूर कुछ उनका मन मुटाव रहा होगा, क्योंकि स्वाति हमेशा से आरटीआई के दिनों से जब उनका पूरा कैंपेन था, आ, ओ ये मैंने गलत कर दिया।
तो ये बहुत ही अफसोस और शर्मनाक बात है कि एक महिला सांसद जो पार्टी की पुरानी साथी रही है वो इस तरह के गंभीर इल्जाम लगा रही है। और सोचने वाली बात है और हैरत इस बात की है कि सीएम के घर में, सीएम की मौजूदगी में उन्हीं की पुरानी साथी जो अभी मौजूदा दौर में सांसद है, जो डीसीडब्ल्यू की अध्यक्ष रही है, वो इस तरह के इल्जाम लगा रही है। सोचिए क्या हाल होगा और महिलाओं का जब Swati Maliwal के साथ ऐसा हो सकता है। और ये बात कोई भी नई नहीं है, ये पहले भी हो चुका है, मैंने इसका जिक्र कई बार किया है। विभव कुमार का यही काम है और वो पीए हैं, लेकिन वो इस्तेमाल किए जाते हैं अरविंद द्वारा, और अरविंद जिसको भी जलील करना चाहते हैं, परेशान करना चाहते हैं, हैरान करना चाहते हैं, वो विभव उनके लिए फोन करता है या विभव जो आदेश दिए जाते हैं उनको पूरी तरह करता है। उसका यही काम है। और आप देखिए कि यही दुर्गेश पाठक, विभव कुमार, इस तरह के लोग हैं जो इतने करीबी हैं Arvind Kejriwal के। Swati Maliwal बाकायदा उनका जो फोन आता है तो वो सीएम के घर पे थी और ये कह रही हैं कि विभव ने मारपीट उनके साथ की है। काश कि Swati Maliwal पहले और औरतों के लिए भी बोलती, क्योंकि हम सब लोगों ने इसको झेला है और विभव कुमार की बदतमीजी को, बदसलूकी को और जलील करने की आदत को मैंने खुद बर्दाश्त किया है। वो इतना, मैं क्या बोलूं, जब सड़क छाप के जो लोग होते हैं, जिस तरह से उनकी भाषा शैली है, जिस तरह से उनका तौर तरीका है, जिस तरह से वो बात करते हैं, तो वो उस तरह के इंसान हैं। तो बहुत ही निहायत बदतमीज किस्म का, बदमाश किस्म का इंसान है विभव कुमार, और शायद इसीलिए उसको रख रखा है, शायद इसीलिए वो लोगों से मिलवाता है Kejriwal जी को या अलग रखता है। उनका यही मकसद है, इसीलिए उनको पीए बनाया है और उनके खास रहे हैं वो Arvind Kejriwal के। तो ये बहुत ही शर्मनाक बात है।
आपको बता दें, इसके अलावा BJP के जो Delhi BJP के अध्यक्ष हैं वीरेंद्र सचदेवा, उनकी भी प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की हैरानी है कि लिस्ट में राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता, Sanjay Singh वगैरह के नाम है, लेकिन Swati Maliwal का नाम नहीं है। उन्होंने सवाल किया कि क्या इसे उस घटना से जोड़कर देखना चाहिए कि जब उन सांसद को घर में बुलाकर बेइज्जत किया गया, मारपीट की गई और उस घटना के बाद उनका नाम हटा दिया गया। Arvind Kejriwal पर हमला बोलते हुए वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि ये महिलाओं के सम्मान और सुरक्षा की सिर्फ बात करते हैं। सीएम Kejriwal पर परिवारवाद का आरोप लगाते हुए वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि पंजाब के स्टार प्रचारक की लिस्ट में पंजाब के मुख्यमंत्री का नाम तीसरे नंबर पर है। पहले दो स्थान तो परिवार ने ही घेर रखा है। यह aam aadmi party और Arvind Kejriwal का कैरेक्टर है जो ये दिखाता है कि जो भी चाहिए अपने लिए चाहिए। आपको बता दें, इसके अलावा BJP नेता तजिंदर सिंह बग्गा ने भी बाकायदा इस पूरे मामले को लेकर के aam aadmi party पर हमला बोलते हुए ये कहा कि अब धीरे-धीरे Arvind Kejriwal का असली चेहरा सामने आ रहा है, जो कि सीधे तौर पर एक महिला विरोधी चेहरा है। बात अगर हम Swati Maliwal की करें तो Swati Maliwal ने पिछले 10-15 सालों में बहुत ज्यादा काम किए हैं महिलाओं को लेकर के, लेकिन एक महिला को सीएम हाउस में बुला करके किस तरीके से उन्हें बेइज्जत किया गया, उनके साथ मारपीट की गई, ये इतना बताने के लिए काफी है कि aam aadmi party महिलाओं के लिए क्या सोच रखती है। आपको बता दें कि aam aadmi party ने पंजाब के लोकसभा चुनाव के लिए 40 स्टार कैंपेनर की लिस्ट जारी कर दी है। स्टार कैंपेनर की लिस्ट में Arvind Kejriwal के साथ साथ उनकी पत्नी Sunita Kejriwal का नाम भी शामिल है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी स्टार कैंपेनर की लिस्ट में शुमार है। आपको बता दें कि पंजाब की aam aadmi party की लिस्ट में जेल में बंद मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन को भी स्टार प्रचारकों में शामिल किया गया है। हालांकि ये दोनों अभी तिहाड़ जेल में बंद है, लेकिन इसके अलावा उनका नाम इसमें शामिल है। पंजाब लोकसभा चुनाव के लिए स्टार प्रचारकों में aam aadmi party के सांसद राघव चड्ढा, Delhi सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज, आतिशी को भी यहां पर जगह दी गई है। वहीं पंजाब के लिए जारी की गई 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट में aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Swati Maliwal का नाम गायब है, जबकि Delhi से ही राज्यसभा सांसद Sanjay Singh और एनडी गुप्ता का नाम इस लिस्ट में शामिल है। इससे पहले आपको बता दें, जो 4 मई को Delhi के लिए स्टार कैंपेनर्स की लिस्ट जारी की गई थी उसमें Swati Maliwal का नाम शामिल था, लेकिन यहां पर जब पंजाब के लिए लिस्ट जारी की गई है वहां से Swati Maliwal का नाम गायब हो चुका है। और सीधे तौर पर यह खबर उस घटना के बाद आई है जिसने Delhi में ऑलरेडी सनसनी मचा रखी है, जहां पर Swati Maliwal के नाम से कॉल आया था, जहां पर उन्होंने मारपीट का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि यह कोई पहली घटना नहीं है जब सीएम हाउस से इस तरीके से किसी के साथ मारपीट का आरोप लगाया गया हो या फिर शिकायत किया गया हो। आपको बता दें कि इससे पहले ही Delhi के मुख्यमंत्री आवास पर भी एक मारपीट की घटना हुई थी। इससे पहले यहां पर साल 2018 में Delhi के तत्कालीन मुख्य सचिव अंशु प्रकाश को पीटा जा चुका है। अब सीएम Kejriwal के आवास पर राज्यसभा सांसद Swati Maliwal के साथ ये बर्ताव किया गया है, जो कि aam aadmi party के लिए काफी ज्यादा मुसीबत बनती हुई नजर आ रही है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।